प्यारे साथियों आप सुभी का स्वागत करता हूँ अपने MRS Study परिवार में तो डियर आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ बिहार DLRS में Various Post की Requipment 2023 में निकाला गया था उसका जो Document Verification के लिए Result था वो आपका जारी कर दिया गया था Document Verification भी Finally Complete हो गया 22 जन्वरी को उसके बाद 22 जन्वरी से साथ दिन यहीं लगबग मान कर चलो कि 30 जन्वरी थक कई सारे लोगों को Document Verification के दौरान Pending किया गया था तो उन लोगों को टाइम दिया गया था Document जमा करने के लिए उसके बाद अभी भी मतलब कुछ लोग बिस्सी बोर्ड ऑफिस में गये वहाँ पर बात किये कि कव तक जो है मेरिट लिस्ट आ सकता है तो वहाँ पर उन्हें जवाब मिला कि जो मेरिट लिस्ट है उसमें थुड़ी अभी देरी है और जो आपका पेंडिंग जिनका भी कंडिडेट का था उसके उपर काम चल रहा है ये काम 10 से 15 फेवरिरी तक चलेगा उसके बाद आपका मेरिट लिस्ट जो है जारी किया जाएगा तो जो वहाँ पर स्टुडेंट लोग गये थे उन्हीं के द्वारा बताया गया है कि जो मेरिट लिस्ट है फेवररी रास्ट है ना यह आप रॉक्स मान कर चल सकते हो कि 28 या 27 फेवररी या फिर 1st to 5th मार्च के आसपास आपका मेरिट लिस्ट देखने को मिल लेगा इससे पहले उमीद रखना गलत है क्योंकि इतना टाइम आपका लगेगा क्योंकि पेंडिंग वालों के उपर अभी भी काम चल रहा है कुछ लोग भी प्लानिंग बना रहे हैं कि 20 फेवररी तक आसपास एक वार फिर से चला जाए तो आप लोग जा सकते हो वहाँ पर जाओ पता करो क्या वहाँ से अपडेट आता है बट जो मुझे अभी अपडेट मिला है वो यही मिला है कि आपका जो है फर्वरी लास्ट या फिर मार्च फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ड जो है मेरिट लिस जो है वो आपका जारी किया जाएगा जो भी अलग अलग वेरियस पोस्ट है अमीन कानून को एसो और कलर का सभी के लिए बाकी से रिलेटेट जो भी अपडेट होंगे आप लोगों के साथ सेर किया जाएगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और बी-से-सी बोड से रिलेटेड जो भी अपडेट होती है सारी अपडेट्स आपको हमारे इस चैनल पे मिलते रहते हैं चाहे वो competitive examinations का हो या कोई courses से related classes का हो सारी अपडेट्स यहां पे जो है दिया जाता है चाहे BCCA ली हो, BCC हो, DCC हो सारी अपडेट्स दिया जाता है और जैसा कि आपको पता है कि यहां पे पहले जो BCC board के दोरा exam लिया गया था BSFC का तो इसका finally जो है सारी process complete हो चुकी है training के regarding update भी आ चुका है तो training के regarding update मैंने जो है already डाल दिया है तो वो आप videos देख लेना कि कब से training होगा, क्या timing होगा ओके